Hello my dear students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं आपकी अपनी प्रज्ञा गुप्ता लेकर आ गई हूँ महान व्यक्तित्व के पाठ में जो नचिकेता पाठ हमने पढ़ा था उसके बहुविकल्पीय प्रश्न यानी कि MCQs। MCQs क्या करते हैं? MCQs दिमाग की उथल-पुथल मचा देते हैं और वो हर तरीके से आपको चीज़ें याद करा देते हैं। देखिए, पाठ जब हमने पढ़ा, पाठ पढ़ने के बाद जो चीज़ें होती हैं वो ब्रेनस्टॉर्मिंग से आपको याद होती हैं, या तो कोई पूछ ले, या हम किसी को सुना दें, या हम बता दें, या फिर करें हम उसका रिवीजन। तो हर एक चीज़ जब थोड़ी-थोड़ी होती है तो वो पाठ हो जाता है आपको अच्छे से कंठस्थ। जैसे कि हमने पाठ का सार पढ़ा, आपने जाना, निश्चित रूप से मैंने जैसे कहा था कि कहानी के सारांश के रूप में आप अपने परिवारजनों को, छोटे भाई बहनों को ये कहानियाँ सुनाया करें, उनको कहानी का मज़ा आ जाएगा और आपकी जो कहानी है वो कंठस्थ हो जाएगी, रिवाइज हो जाएगा आपको। साथ ही साथ ऋषि कुमारी नचिकेता के प्रश्नोत्तर हमने करे, तो प्रश्नोत्तर में भी हमने बहुत सारी नई नई बातें जानी, कौन थे ये, वाजश्रवा जी के पुत्र थे, क्या इन्होंने अपने जीवन में किया, वो सब हमने जाना। उसके बाद जो छोटे-छोटे विकल्प मैं अब आपसे यहाँ पूछने वाली हूँ, ये आपके पाठ को और अच्छे तरीके से समझा देंगे आपको। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न। आश्रम का वातावरण किसकी सुगंध से भरा हुआ था? हमने जब पाठ की पहली पंक्ति पढ़ी थी तभी हमने ये लाइन जो है वो पढ़ी थी। आश्रम का जो दृश्य था उसके अंतर्गत बताया गया था कि जो वातावरण है वो किसकी सुगंध से भरा हुआ है। विकल्प है फूलों की, हवन की, भोजन की, इत्र की। चारों ही चीजें ऐसी हैं जो मन को लुभा लेंगी, चाहे खुशबू फूलों की हो, हवन की हो, भोजन की हो, इत्र की हो, वो हमें अच्छी लग जाती है। लेकिन आपको बताना है कि क-, प-, पाठ के आधार पर किस चीज से वातावरण जो है वो महका हुआ था, तो हवन की खुशबू से, क्योंकि आपने देखा होगा जो हवन होता है उसमें बहुत सारी जड़ी बूटियां और ऐसी चीजें डाली जाती हैं जिसमें सुगंध तो होता ही है, साथ में वो कीटाणुओं का भी नाश करती हैं। तो हवन जो है उसका एक साइंटिफिक कारण भी है, तो वो आप जरूर ध्यान दीजिए। तो हवन में जो चीज़ें डाली जाती हैं वो सुगंधित होने के साथ साथ, अ, कीटाणुओं का नाश करती हैं, आसपास के वातावरण को जो है वो पवित्र कर देती हैं। तो यहाँ फिलहाल बात करेंगे हम किसकी सुगंध से भरा हुआ था, हवन की सुगंध से भरा हुआ था। बालक नचिकेता को गायों को दान में दिया जाना अच्छा नहीं लगता था, क्यों? उनके पिता गायों को दान में दे रहे थे लेकिन उन्हें वो बात पसंद नहीं आ रही थी, तो क्या कारण था? क्योंकि गायें कम थी इसलिए उन्हें लग रहा था कि भाई दे देंगे तो हमारा क्या होगा। वे बूढ़ी और दुर्बल थी, क्या वो गायें जो थी वो बूढ़ी थी, बूढ़ी हो चुकी थी और दुर्बल यानी कमजोर हो चुकी थी। वे दूसरों की थी, क्या दूसरों की चीजों को दान में दिया जा सकता है? बिल्कुल नहीं। या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपको बताना है सही जवाब, और सही जवाब है वे बूढ़ी और दुर्बल थी।
जो बालक नचिकेता थे उनका एक सोच था कि दान अगर आप दे रहे हो, ठीक है, आप ये दान में जो वस्तुएं दे रहे हो, क्या वो ऐसी नहीं होनी चाहिए कि दूसरे के काम आए? क्या हम हमारे जो काम की कोई वस्तु नहीं है उसे दूसरों को दान में देकर वो पुण्य प्राप्त कर सकते हैं? मेरे हिसाब से तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि जो चीज़ हमारे काम की नहीं बची है वो दूसरों के लिए हम कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि वो उनके काम आ जाएगी। तो दान में हमेशा वो वस्तुएं दी जानी चाहिए जो कि उपयोग में आई जा सकें, जो कि अवस्था और स्थिति के अनुसार अच्छी हों। तो यहाँ पर भी गायें बूढ़ी और दुर्बल थीं। अब ऐसी बूढ़ी और दुर्बल गायें जो हैं, जिन्हें स्वयं सेवा की आवश्यकता है, क्या वो दूध देंगी? क्या वो ऐसा कोई लोगों की सेवा का कार्य करेंगे कि किसी बच्चे के लिए वो दूध दे सकें? तो गायों की देखभाल करने से आ, क्या भाव आएगा लोगों के मन में? तो बूढ़ी और दुर्बल गायों को तो सिर्फ और सिर्फ सेवा की आवश्यकता है, जो राजा स्वयं भी कर सकता था। उनको दूसरे को देने में वो दूसरों के ऊपर सिर्फ चारा पानी खिलाने का काम बढ़ता, बाकी उनसे उनको दूध वगैरह की कोई आवक जो थी वो नहीं होती। तो इसलिए ऐसी चीज़ों का दान नहीं देना चाहिए जो हमारे लिए बेकार हो चुकी है। यमराज ने नचिकेता से कितने वर मांगने को कहा? कहानी में आपको याद होगा कि वो यमराज के द्वार पर जाकर तीन दिन तक बैठे रहे थे। तो वहां पर जब यमराज आए और उन्होंने देखा कि तो महान नचिकेता हैं, तो उन्होंने कितने वर मांगने को कहा? विकल्प हैं एक, दो, तीन, चार। जी हाँ, उनने उनको तीन वर मांगने के लिए कहा था। आगे हम देखेंगे कि वो तीन वर कौन से हैं। नचिकेता तीन दिन तक प्रश्न चार में कहाँ बैठे रहे? स्वर्ग के द्वार पर, यमलोक के द्वार पर, महल के द्वार पर या फिर आश्रम के द्वार पर? तो आपको कहानी याद आ गई होगी, घटनाक्रम याद आ गया होगा, तो आप बताएं कि वे कहाँ पर बैठे हुए थे। जी हाँ, आपका जवाब है बिल्कुल सही, यमलोक के द्वार पर, यमराज के द्वार पर वो पहुंच गए थे और उनसे मिलने के लिए वो तीन दिन वहीं पर आसन जमाए बैठे रहे कि अब तो मैं मिलकर ही जाऊंगा। ठीक है, तो ये हो गए हमारे चौथा विकल्प। पांचवा, मृत्यु की पीड़ा किसे नहीं होती? मृत्यु की पीड़ा, तो मृत्यु की पीड़ा नहीं होने वाले ऐसे कौन से लोग हैं जिसने कोई पाप नहीं किया? क्या ऐसा कोई व्यक्ति जिसने अपने जीवन में कोई पाप नहीं किया उसे मृत्यु की पीड़ा नहीं होगी? जिसने दूसरों को कभी पीड़ा नहीं पहुंचाई, जिसने कभी भी किसी भी प्रकार से मन वचन कर्म से दूसरों को तकलीफ नहीं दी, क्या उसे मृत्यु की पीड़ा नहीं होती? या फिर जो हमेशा सच्चाई की राह पर चला, जिसने हमेशा सच बोला, सत्य का साथ दिया, सत्य के मार्ग पर चला, क्या उसे मृत्यु की पीड़ा नहीं होती? या फिर उपरोक्त सभी? तो जी हाँ, सही जवाब है उपरोक्त सभी। यदि आप अपने जीवन में कोई भी पाप नहीं करते, आप दूसरे को पीड़ा नहीं पहुंचाते, जो सच्चाई की राह है उस पर चलते हैं, तो आपको मृत्यु भी बहुत आनंदित करने वाला अनुभव होगी, उसकी पीड़ा आपको नहीं होगी। इस प्रकार हमने जाना पांचवा उत्तर।
नचिकेता ने पहला वर क्या मांगा? आपको याद होगा, अभी हमने अपने पूर्व प्रश्न में पढ़ा था कि उसने तीन वरदान मांगे थे, है ना। यमराज ने उसको तीन वरदान मांगने के लिए कहा था। अब वो जो तीन वरदान उसने मांगे, वे उसमें जो पहला वर था, पहला वर यानी वरदान कौन सा था? मेरे पिता वापस जाने पर मुझे पहचान लें, ये उसने पहला वर मांगा। उनका क्रोध शांत हो जाए, ये उसने मांगा। उपरोक्त दोनों मांगे, मतलब ये दोनों एक ही साथ एक ही वरदान में मांग लिए थे, या फिर इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई वर नहीं, उसने कोई अलग वर मांगा था। तो अब आपको बताना है, जी हाँ आप हैं बड़े समझदार बच्चे और अब आप पहचान गए हैं सही उत्तर। जी हाँ, उपरोक्त दोनों है सही उत्तर। यानी पहले वरदान में उसने ये कॉमन दोनों बातें कही थी कि एक तो कि जब मैं वापस जाऊं तो मेरे पिता मुझे पहचान लें, है ना, वो मुझे ये ना कहें कि तुम कौन हो, कहाँ से आए हो, ऐसी कोई बातचीत ना हो। और दूसरा उनका जो मुझ पर क्रोध है, जो मैं वहाँ पर बवाल करके आया हूँ, उसका जो क्रोध है वो शांत हो जाए। तो इसलिए उन्होंने ये दोनों बातें जो थी ये कॉमन तरीके से मांगी थी। ठीक है, तो अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। नचिकेता के अनुसार दान में कैसी वस्तुएं देना चाहिए? ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जीवन उपयोगी है, क्योंकि कई बार हम अपने आवश्यकता की ऐसी कुछ चीज़ें लोगों को देते हैं कि चलो ये इसको दे दो, वो उसको दे दो, लेकिन वो चीज़ देने के पहले हमें हमारे मस्तिष्क में कौन सी बात रखनी है वो आप इस उत्तर से अभी जान लीजिए। नचिकेता के अनुसार दान में कैसी वस्तुएं देना चाहिए? सबसे पहले जो उपयोगी हो, क्या जो उनका उपयोग होता हो, उनका वो अभी काम के लायक हो, क्या वो देना चाहिए? जो दूसरों के काम आ सके ऐसी वस्तुएं देनी चाहिए। उपरोक्त दोनों या फिर दोनों चीजें कॉमन तरीके से होनी चाहिए, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं, ना ये ना ये ना ये, कोई नहीं। तो आप बताइए कि आपके हिसाब से कौन सा उत्तर सही है। जी हाँ, आप कमेंट बॉक्स में मुझे फटाफट से भेज सकते हैं। और यहाँ पर है बिल्कुल सही का उत्तर, और यकीनन मुझे भरोसा है कि आपने भी यही उत्तर भेजा होगा। तो एक बार खुद के लिए ज़ोरदार तालियां बजा लीजिए। अब है यहाँ पर जो उपयोगी हो और जो दूसरों के काम आ सके। निश्चित रूप से मान के चलिए मुझे अपना कोई पेन दान करना है, ठीक है, मैंने संकल्प लिया है कि चलिए शिक्षा की कोई वस्तु मैं दान करूं, तो चलो मैं कुछ पेन दान कर देती हूँ। अब मैंने अपने पुराने पेन उठाए जिसमें इतनी इतनी सी सब में इंक बची हुई थी, और मैंने उठाकर वो किसी गरीब बच्चे या किसी ज़रूरतमंद को दे दिए, और मैं अंदर से बड़ी प्रसन्न हो गई कि अरे वाह, मैंने तो बड़ा अच्छा दान कर दिया। लेकिन उन पेन की जो इंक थी वो दो चार पांच लाइन भी नहीं लिख पाई और वो समाप्त हो गए, खत्म हो गए। तो मैंने दान तो कर दिया, लेकिन क्या मेरे दान की वस्तु ने उस व्यक्ति को मदद दी, क्या उससे सहायता मिली उसको? नहीं मिली। तो ऐसी वस्तु का दान ना करें जो कि स्वयं के लिए उपयोगी आ, हो ना हो, यानी हम उसको बेकार समझ रहे हैं और वो दूसरे के भी कोई काम ना आए। और दूसरी चीज़ तो दूसरे के काम आ सके, यानी कि कोई स्वेटर अगर आप किसी को दे रहे हैं, ठंड के महीने में शीत की लहर चल रही है और आपने किसी को स्वेटर देने का ठान लिया कि चलो ये स्वेटर अब मुझे छोटा हो गया है मैं उसे दे देती हूँ, लेकिन वो जगह जगह से फटा हुआ है और वो ठंड को बचा ही नहीं पा रहा, तो क्या उस स्वेटर का दान आपका दान सही दान है? बिल्कुल नहीं। जब वो आप अपने काम में उसको नहीं ले रहे हैं, लेकिन वो फट चुका है, खराब हो चुका है, जब उससे हवा अंदर जा रही है, ठंड खुद की बच नहीं रही है, तो ऐसी चीज़ को दूसरे को दान देकर क्या हासिल करेंगे? तो दान देने के पहले ये कुछ चीज़ें हमें देखना चाहिए। हाँ, स्वेटर आपको अच्छा है लेकिन सिर्फ छोटा हो गया है, वो आपको बाहों तक ऊपर आने लगा है, तो आप उसको दान दे सकते हैं क्योंकि वो आपके काम का नहीं है, लेकिन वो अगले के काम आ जाएगा। ठीक है, तो दान देने के पहले ये प्रमुखता से देखें कि ऐसी चीज़ दान में दें जिसका उपयोग सामने वाला कर सके। महर्षि वाजश्रवा ने कौन सा यज्ञ करवाया था? पहले के जो प्राचीन जो ऋषि मुनि थे वो कोई ना कोई यज्ञ करवाते रहते थे। तो यज्ञ है यहाँ पर अश्वमेघ यज्ञ, विश्वजीत यज्ञ, सुख प्राप्ति यज्ञ या फिर पुण्य प्राप्ति यज्ञ। तो कौन सा यज्ञ उन्होंने कराया था? जी हाँ, बिल्कुल सही है आपका जवाब, उन्होंने विश्वजीत यज्ञ करवाया था, जिसमें उन्होंने उन गायों को दान करने का संकल्प लिया था। ठीक है, बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर, जो कि है पार्ट नौ। नचिकेता किसके पुत्र थे? महर्षि वाजश्रवा के, भूरिश्रवा के, महर्षि वाल्मीकि के या फिर महर्षि कण्व के। तो हमने पाठ के दौरान जाना था, अभी अभी बातचीत के दौरान भी मैंने कई बार आपको ये उत्तर बताया कि जो नचिकेता थे वो महर्षि वाजश्रवा के पुत्र थे। अगले और अंतिम प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यह कथा किस उपनिषद से ली गई है? यह जो कथा है कौन से उपनिषद के अंतर्गत आती है? kathopnishad, छंदोपनिषद, उपरोक्त दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये हमारे प्रमुख जो उपनिषद हैं उनके दोनों नाम हैं। जी हाँ, आपका जवाब है बिल्कुल सही। पाठ के अंतिम पंक्तियों में ये आपको जवाब मिलेगा कि यह जो कथा है ये kathopnishad से ली गई है। तो इस प्रकार हमने जाना कि किस प्रकार ये जो कथा है kathopnishad से ली गई, nachiketa कौन थे, किसके पुत्र थे, कौन सा वचन उन्होंने मांगा था, अपने पिता को दान में क्या उन्होंने समझाया, साथ ही साथ यमराज के पास वो क्यों गए, यमराज से कितने वरदान मांगे, वरदान में उन्होंने क्या मांगा, ये सारी की सारी चीजें हम जान चुके हैं। तो Magnet Brains हमेशा यही उम्मीद करता है कि आप जो भी पढ़ें उसको बिल्कुल एक छोटी से छोटी जानकारी भी उससे संबंधित आपके पास होनी चाहिए, सूक्ष्म से लेके वृहद ज्ञान तक आपके पास होना चाहिए। Magnet Brains आपके लिए आपकी हर एक कक्षा, कक्षा सात से लेके बारहवीं तक के हर एक कक्षा का हर एक वीडियो और हर बोर्ड का है ना, हर एक विषय का यहाँ पर उपलब्ध कराता है और वो भी पूरी तरह निःशुल्क। तो लाभ लीजिए इनका, खूब पढ़िए और खूब आगे बढ़िए, ठीक है। Magnet Brains सिर्फ इतना ही नहीं, आपकी अपनी अकेली मंजरी ही नहीं, CBSE, Hindi medium, English medium, UP board, bihar board, NTSC, CUET, Olympiads और स्पोकन इंग्लिश जैसी चीज़ों की तैयारी भी आपको इसी प्लेटफॉर्म पर कराता है और जो सब कुछ है बिल्कुल निःशुल्क। तो बस फ़ोन उठाइए, क्लिक करिए और इन वीडियोज़ का लाभ लीजिए, क्योंकि आपका लाभ लेना ही हमारी सफलता को सुनिश्चित करता है। जितना बढ़ेंगे आप उतनी ही आंतरिक प्रसन्नता हमें होगी। हमारे साथ बने रहने के लिए, जुड़े रहने के लिए आप फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम की मदद ले सकते हैं। बुक्स और ई बुक्स के कलेक्शन के लिए जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, बस उस पर कर दीजिए फटाफट क्लिक, खुलेगा एक गूगल फॉर्म। गूगल फॉर्म भर दीजिए, सबमिट कर दीजिए और फिर हमसे संपर्क के दौरान जो चीज़ें आपको चाहिए, जिस भी कक्षा की वर्कशीट्स जो भी चाहिए आपको, वो आप तक ज़रूर पहुंच जाएगा। बने रहिए हमारे साथ। मैं बहुत जल्दी मिलूंगी आपसे एक नए पाठ के साथ। वीरांगनाओं से भारत की वैदिक कालीन जो नारियां हैं, वीरांगनाएं, उनके बारे में हम अगला पाठ पढ़ेंगे बहुत जल्दी। वो तीनों वीडियोस, पहले भावार्थ, उसके बाद प्रश्नोत्तर और उसके बाद बहुविकल्पीय प्रश्न लेकर मैं बहुत जल्दी आने वाली हूँ। तो कीजिए मेरा इंतज़ार, तब तक रखिए अपना खास ख्याल, रिवीजन करते रहिएगा। अगले जो वीडियो शुरू करेंगे उसके पहले हम कुछ पूर्व प्रश्नोत्तर को ज़रूर चर्चा करेंगे। मिलते हैं बहुत जल्दी, तब तक के लिए बाय बाय।